हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online study iq gk में। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है मौर्य काल। दोस्तों हम topic wise Lucent objective book को कवर कर रहे हैं। अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, चाणक्य का अन्य नाम क्या था? तो दोस्तों चाणक्य का अन्य नाम क्या था? विष्णुगुप्त, और साथ ही इन्हें कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों चाणक्य के अन्य नाम क्या क्या है? विष्णुगुप्त और कौटिल्य। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B. Next question है, वह शासक कौन था जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने बड़े भाई सुसीम की हत्या की थी? तो दोस्तों वह शासक कौन था? अशोक। अशोक वह शासक था जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने बड़े भाई सुसीम की हत्या है की थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A. Next question है, निम्नलिखित में से सम्राट अशोक की वह पत्नी कौन थी जिसने उसको प्रभावित किया था? तो दोस्तों सम्राट अशोक की वह पत्नी कौन थी? कारुवाकी। कौन थी दोस्तों? कारुवाकी। ये पत्नी थी अशोक की जिसने उसको काफ़ी प्रभावित किया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D. Next question है, बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को कहाँ भेजा था? तो दोस्तों बिंदुसार ने विद्रोहियों को कुचलने के लिए अशोक को तक्षशिला भेजा था। कहाँ भेजा था दोस्तों? तक्षशिला भेजा था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B. Next question है हमारा, निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवान प्रियदर्शी भी था? तो दोस्तों जो अशोक है इनका जो नाम है देवान प्रियदर्शी भी था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A. Next question है, निम्नलिखित में से प्राचीनतम राजवंश कौन सा है? तो दोस्तों जो मौर्य राजवंश है ये सबसे प्राचीनतम राजवंश है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A. Next question है, कौटिल्य यानी जो चाणक्य है ये किसका प्रधानमंत्री था? तो दोस्तों जो कौटिल्य यानी जो चाणक्य है ये चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B. Next question है, कलिंग विजय के उपरांत अशोक महान ने निम्नलिखित किस धर्म को अंगीकार कर लिया था? यानी कलिंग विजय के उपरांत अशोक ने किस धर्म को अपना लिया था? तो दोस्तों कलिंग विजय के उपरांत अशोक महान ने जो बौद्ध धर्म है इसको अंगीकार कर लिया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B. Next question है, चंद्रगुप्त के शासन विस्तार में किसने मुख्य रूप से मदद की थी? तो दोस्तों चंद्रगुप्त के शासन विस्तार में मुख्य रूप से चाणक्य ने मदद की थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांची किस कला व मूर्तिकला का निरूपण करता है? तो दोस्तों जो सांची है ये बौद्ध कला और मूर्तिकला का निरूपण करता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B. Next question है, प्राचीन भारत का वह प्रसिद्ध शासक जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया था। तो दोस्तों ये कौन थे जिन्होंने अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया था? तो दोस्तों जो चंद्रगुप्त मौर्य है, वह शासक है चंद्रगुप्त मौर्य, जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A. Next question है, मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की? तो दोस्तों मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने। किसने की थी दोस्तों? चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B. Next question है, मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था? तो दोस्तों मौर्य साम्राज्य में जो मुद्रा प्रचलित थी उसका नाम क्या था? पण। क्या नाम था दोस्तों? पण था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A. Next question है, निम्न में से कौन मौर्य वंश का शासक नहीं था? तो दोस्तों इनमें से कौन है जो मौर्य वंश का शासक नहीं है? तो दोस्तों जो अजातशत्रु है ये मौर्य वंश का शासक नहीं है। चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक और बिंदुसार ये तो मौर्य वंश के शासक है, लेकिन जो अजातशत्रु है ये मौर्य वंश का शासक नहीं है। तो सही आंसर हो जाएगा option number A. Next question है, निम्नलिखित में से अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? तो दोस्तों अशोक का जो उत्तराधिकारी है ये कौन था? तो जो कुणाल है, कौन है दोस्तों? कुणाल, ये अशोक का उत्तराधिकारी था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A. Next question है, मुद्रा राक्षस का लेखक निम्न में से कौन है? तो दोस्तों जो मुद्रा राक्षस है इसके जो लेखक है कौन है? विशाख दत्त। कौन है दोस्तों? विशाख दत्त। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B. Next question है, निम्नलिखित किस शहर में अशोक के शिलालेख नहीं है? तो दोस्तों जो पाटलिपुत्र शहर है यहाँ पर अशोक के शिलालेख है वो नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C. Next question है, अर्थशास्त्र का लेखक समकालीन था। तो दोस्तों जो अर्थशास्त्र है इसका लेखक कौन था? चाणक्य यानी कौटिल्य था। और जो कौटिल्य है ये किसके समकालीन था? चंद्रगुप्त का समकालीन था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंद वंश के पश्चात मगध पर किस राजवंश ने शासन किया? तो दोस्तों नंद वंश के पश्चात मगध पर जो मौर्य राजवंश है इन्होंने शासन किया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A. Next question है हमारा, मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था। तो दोस्तों जो तक्षशिला है ये मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C. Next question है, मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है? तो दोस्तों मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है? इंडिका। क्या है दोस्तों? इंडिका। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D. Next question है, जिसके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है वह है। तो दोस्तों जो विशाखदत्त है इनके ग्रंथ में चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन हुआ है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C. Next question है, वह स्रोत जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का वर्णन उपलब्ध है वह है। तो दोस्तों जो इंडिका ग्रंथ है यानी जो स्रोत है जिसमें पाटलिपुत्र के प्रशासन का जो वर्णन है उपलब्ध है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C. Next question है, अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा है। तो दोस्तों अशोक के शिलालेखों में कौन सी भाषा है प्रयुक्त हुई है? प्राकृत भाषा। कौन सी दोस्तों? प्राकृत भाषा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B. Next question है, निम्नलिखित में से किस मौर्य राजा ने दक्कन की विजय प्राप्त की थी? तो दोस्तों जो चंद्रगुप्त मौर्य राजा है इसने दक्कन की जो विजय है ये प्राप्त की थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B. Next question है, मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को कितनी श्रेणियों में विभाजित किया? तो दोस्तों मेगास्थनीज ने भारतीय समाज को सात श्रेणियों के अंदर विभाजित किया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D. Next question है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? तो दोस्तों जो कौटिल्य के अर्थशास्त्र है इसमें राजनीतिक नीतियां पर प्रकाश है वो डाला गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। अगर दोस्तों आपको ये हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए, आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सा क्षेत्र अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं था? तो दोस्तों जो श्रीलंका है ये अशोक के साम्राज्य में सम्मिलित नहीं था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाटलिपुत्र को किस शासक ने सर्वप्रथम अपनी राजधानी बनाई? तो दोस्तों जो चंद्रगुप्त मौर्य है इन्होंने सबसे पहले पाटलिपुत्र को अपनी राजधानी है ये बनाई थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A. Next question है हमारा, पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः बना था। तो दोस्तों पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का जो महल है मुख्यतः लकड़ी का बना था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C. Next question है, किस अभिलेख से यह साबित होता है कि चंद्रगुप्त का प्रभाव पश्चिम भारत तक फैला हुआ था? तो दोस्तों जो रुद्रदामन का जो जूनागढ़ अभिलेख है इससे ये साबित होता है कि चंद्रगुप्त का जो प्रभाव है पश्चिम भारत तक फैला हुआ था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C. Next question है, केवल वह स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है। तो दोस्तों जो बाबरू स्तंभ है जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D. Next question है, प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया। तो दोस्तों प्रथम भारतीय साम्राज्य किसके द्वारा स्थापित किया गया? चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। किसके द्वारा दोस्तों? चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा प्रथम भारतीय साम्राज्य है वो स्थापित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C. Next question है, उत्तरांचल में अशोक का एक शिलालेख स्थित है। तो दोस्तों उत्तरांचल में जो अशोक का एक शिलालेख स्थित है ये कहाँ पर है? कालसी में। कहाँ पे दोस्तों? कालसी में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number B. Next question है, सांची का स्तूप किसने बनवाया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एग्जाम में बार बार रिपीट होता है। दोस्तों सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर पूछे गए हैं, तो आपको सारे ही अच्छे से याद करना है। जो सांची का स्तूप है दोस्तों ये किसने बनवाया था? अशोक ने। किसने दोस्तों? अशोक ने बनवाया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A. Next question है, अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? तो दोस्तों अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज जेम्स प्रिंसेप था। कौन था दोस्तों? जेम्स प्रिंसेप था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D. Next question है, प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगास्थनीज भारत में किसके दरबार में आए थे? तो दोस्तों जो मेगास्थनीज राजदूत था ये भारत में किसके दरबार में आए थे? तो ये आया था किसके? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। किसके दरबार में आया था दोस्तों? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C. Next question है, श्रीनगर की स्थापना किस मौर्य शासक ने की? तो दोस्तों जो श्रीनगर है इसकी स्थापना अशोक मौर्य शासक ने की थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य काल में गुप्तचरों को क्या कहा जाता था? तो दोस्तों मौर्य काल में गुप्तचरों को गुड पुरुष कहा जाता था। क्या कहा जाता था दोस्तों? गुड पुरुष है ये कहा जाता था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A. Next question है और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, अशोक का समकालीन तुर्मे कहाँ का राजा था? तो दोस्तों अशोक के समकालीन था तुर्मे, ये कहाँ का राजा था? तो दोस्तों ये मिस्र का राजा था। कहाँ का था दोस्तों? मिस्र का राजा था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। दोस्तों एक प्रश्न आपके लिए है जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। प्रश्न है, कौटिल्य किसका प्रधानमंत्री था? आपके पास चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में से एक आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।